दोस्तों I know काफ़ी सारे लोगों को लग रहा है कि इस बार भी पोपट होने वाला है, क्योंकि दया की एंट्री नहीं होगी हमेशा की तरह। लेकिन दोस्तों, मैं इस बार दो रीज़न आपको ऐसे बताने वाला हूँ जिसकी वजह से मेरे को ऐसा लगता है कि दया की एंट्री डेफिनेटली होने वाली है इस बार, या एटलीस्ट इतना यकीन दिला सकता हूँ कि इस बार होने के क्यों बहुत ज़्यादा चांसेस है। सबसे पहला रीज़न दोस्तों है कि शो के अराउंड ना काफ़ी ज़्यादा नेगेटिविटी हमें देखने को मिल रही है काफ़ी टाइम से। मतलब जो जेनिफर और आसित मोदी वाला कंट्रोवर्सी हुआ था, उसके बाद बहुत ज़्यादा नेगेटिव शो के अराउंड चल रही थी और शो का कंटेंट भी कुछ खास नहीं चल रहा था। तो इसीलिए वो जो नेगेटिविटी है उसको पॉजिटिविटी में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पर दया की एंट्री करवा सकते हैं शो के मेकर्स। दूसरा रीज़न दोस्तों मैं आपको ये बताता हूँ, जब जो पिछली स्टोरी थी ना पोपटलाल की शादी वाली, तो हमको पता था कि पोपटलाल की शादी शायद इस बार भी ना हो और वो हुई भी नहीं। लेकिन दोस्तों इसके बाद जो ऑडियंस का रिएक्शन आया ना, उसके बाद तारक मेहता मेकर्स ने सोशल मीडिया पे एक तरह से माफ़ी भी मांगी थी। उन्होंने ऐसा लिखा था कि उनको पता है कि ऑडियंस को बहुत बुरा फील हुआ है, लेकिन हम बहुत जल्द पोपटलाल की शादी करवा देंगे। I think इस तरह से माफ़ी मांगना कि उन्होंने पोपटलाल की शादी नहीं करवाई, और अगर अब हाइप बना के दया की एंट्री नहीं करवाते, उनको पता है कि शो का बॉयकॉट बहुत ज़्यादा होने वाला है। और ये एक अनदर रीज़न है कि इस बार मुझे ऐसा लगता है कि दया की एंट्री हो जाएगी, क्योंकि देखो दिशा वकानी तो शो में आने से रही, 95% चांसेस तो यही हैं कि कोई नई एक्ट्रेस आएगी, सिर्फ 5% के लिए मैं एक्सेप्शन दे देता हूँ कि शायद दिशा वकानी आ जाए, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली यही चांसेस है कि कोई नई एक्ट्रेस शो के मेकर्स ने डिसाइड कर ली होगी, क्योंकि दोस्तों दया के कैरेक्टर के लिए ऑडिशन काफ़ी लंबे टाइम से चल रहे हैं। तो यार मेरे को तो ये दो रीज़न पक्के लग रहे हैं कि जिनकी वजह से दया की एंट्री हो सकती है। बाकी आपको क्या लगता है, क्या दया की एंट्री हो सकती है इन रीज़न की वजह से, या फिर आपको लगता है कि नहीं दया की एंट्री नहीं होने वाली और आपके पास कोई रीज़न है, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और आने वाली अपडेट्स के लिए रियल टॉक को जरूर सब्सक्राइब कर लेना।